नमस्कार दोस्तों, Surya fundamental study में आपका स्वागत है। अगर दोस्तों आप नए व्यूअर हैं तो मेरा रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही नए नोटिफिकेशन आपको मिलते रहेंगे। और अगर पुराने व्यूअर हैं तो आप थोड़ा सा देख लीजिए। इसमें दिया गया है दोस्तों, जो NTPC यानी रेलवे का जो एग्ज़ाम कैंडिडेट दिया था, उसका फॉर्म फिलअप 2019 में जो किया था तो उस समय 500 रुपया लिया गया था। उस 500 रुपये में ये उस फार्म फिलअप करते समय ही बोला गया था कि अगर जो कैंडिडेट एग्ज़ाम में पार्टिसिपेट होगा तो उसका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा, सौ रुपया रख के बाकी चार सौ वापस कर दिया जाएगा। तो दोस्तों सीबीटी एग्ज़ाम हो ही चुका है, एनटीपीसी का एग्ज़ाम हो ही चुका है, तो इसके लिए अब एनटीपीसी का एग्ज़ाम हो गया तो आपका चार सौ रुपया वापस होगा, जिसके लिए गवर्नमेंट ने निर्धारित किया है। सबसे पहले ये ऑनलाइन दोस्तों, online RRB NTPC dot online R E G dot in पर आप क्लिक करेंगे तो आपको इस तरह से बैंक का इंफॉर्मेशन मिल जाएगा। बैंक में रिटर्न करने के लिए, रिफंड करने के लिए जो बैंक अकाउंट का डिटेल्स मांगेगा तो आप फिलअप करेंगे। सबसे पहले दोस्तों आपको फिलअप जो करना है, आपका roll number, roll number fill up करेंगे। उसके बाद आप अपना date of birth fill up करेंगे। उसके बाद O T P number, O T P number आपको अगर ईमेल एड्रेस दिए होंगे फॉर्म फिलअप करते समय तो ईमेल पर आपका ओ टी पी नंबर दे दिया गया होगा, मैसेज आ गया होगा, मनी रिफंड का आपको डिटेल्स देना होगा। उसी के अकॉर्डिंग आप ओ टी पी नंबर अपना फिलअप करेंगे। और जिस कैंडिडेट का ओ टी पी नंबर नहीं दिया गया है, उसको जानकारी हो चुकी है तो वो ऑनलाइन मतलब ये ओपन कर ले। उसके बाद वो न्यू रिसीप्ट ओ टी पी इस पर क्लिक कर दें। उसके बाद इस पर क्लिक करने के बाद जो ये नंबर्स दिए गए हैं ये नीचे घर में फिलअप कर दे। फिलअप करने के बाद लॉग इन करे। क्या करे? लॉग इन करे। लॉग इन इन करने के बाद वो इतना करेगा जैसे ही तो उसका नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएगा। क्या हो जाएगा? नेक्स्ट पेज आ जाएगा। नेक्स्ट पेज क्या है उसको भी देख लीजिए। नेक्स्ट पेज में आपका इस तरह से आ जाएगा। नेक्स्ट पेज जो है आप ओपन करेंगे तो उसमें रोल नंबर डालने के बाद आपके mother's name, father's name, date of birth, roll number सब कुछ आ जाएगा, रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। उसके बाद उसमें डिटेल्स मांगेगा बैंक का नंबर, बैंक का नंबर मांगेगा, अकाउंट नंबर जिसे बोलते हैं, आप अकाउंट नंबर देंगे। उसके बाद I F C I F C number मांगेगा, तो I F C number, I F C number जो है उसको भी आप फिलअप कर देंगे। फिलअप करने के बाद उसको आप फिलअप करने के बाद नेक्स्ट कर देंगे तो बैंक उसको सक्सेसफुली कर देगा, तो आपका एक्सेप्ट हो जाएगा दोस्तों। जब एक्सेप्ट हो जाएगा तो आपको खुद बैंक एक्सेप्ट का मैसेज देगा, एक्सेप्ट का मैसेज देगा। वो इस तरह से आएगा, इस तरह से खुलेगा। मेरा खुल नहीं रहा है, आपको मैं दिखा देता। फिलहाल दोस्तों तब तक के लिए नमस्कार। मेरा चैनल सब्सक्राइब, लाइक, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Okay, thank you.